Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 2 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो worksheet है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कहता है क्वेश्चन नंबर 1 पे, the present ages of A and B are in the ratio seven is to five. Ten years later their ages will be in the ratio nine is to seven. Find their present ages. Okay, तो आइए हम यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे let present age of A. तो यहाँ पे रेशियो क्या दिया हुआ है प्रेजेंट एज का, ये दिया हुआ है सेवन इज टू फाइव। तो जो रेशियो दिया हुआ है वहीं से हम मानेंगे, लिखेंगे let present age of A is equal to seven x. Okay, और जो बी है उसका क्या हो जाएगा हमारे पास फाइव एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे टेन ईयर्स लेटर बात किया गया है, तो टेन ईयर्स बाद क्या होगा, तो ये देखिए टेन ईयर्स लेटर जब हम बात करते हैं तो अभी ना टेन ईयर्स इसमें ऐड करना पड़ेगा हमको। प्रेजेंट एज अभी है सेवन एक्स, तो इसका मतलब टेन हम यहाँ पे ऐड कर देंगे तो टेन ईयर्स के बाद क्या एज होगा ए का उनको पता चल जाएगा। अब इसका हम रेशियो लेंगे किसके साथ, बी के एज का। तो बी का प्रेजेंट एज क्या है फाइव एक्स, तो टेन ईयर के बाद इसका क्या हो जाएगा टेन यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। और यहाँ पे क्वेश्चन में कह दिया है हम लोगों से, the ten years later, ten years later their ages will be in the ratio nine is to seven. तो यहाँ पे इसका जो एज होगा इसका रेशियो क्या हो जाएगा, रेशियो हो जाएगा नाइन इज टू सेवन का। ओके, अब हमारा इक्वेशन बन चुका है, हम इसको सॉल्व करते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो सेवन से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सेवन सेवन जा क्या हो गया फोर्टी नाइन एक्स, और सेवन, सेवन टेन जा क्या हो गया सेवेंटी। इधर से आप ऐड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव एक्स, और ये आपका होता है नाइन टेन जा नाइन्टी। अब यहाँ से आपको क्या मिलता है, एक्स वाले टर्म को एक साथ रखिए तो फोर्टी नाइन एक्स और ये इधर आके माइनस हो जाएगा that is forty five x, और ये नाइन्टी और इधर राइट साइड जाएगा तो क्या होगा माइनस में सेवेंटी। ओके, यहाँ से देखिए आपको क्या मिलता है, सब्ट्रैक्ट करने पर यहाँ पे हम लोग को मिलता है फोर एक्स, और यहाँ पे हमारे पास आ जाता है ट्वेंटी। ठीक है, तो ये देखिए हमारे पास x का वैल्यू आता है ट्वेंटी अपॉन फोर, चूँकि फोर राइट साइड जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो x के जगह हमारे पास आ गया यहाँ पे डिवाइड होकर के फाइव। तो यहाँ से हमारे पास परसेंटेज आ जाएगा, x का वैल्यू पुट कर देंगे। आइए तो चलिए हम वैल्यू पुट करते हैं। तो यहाँ पे प्रेजेंट एज ऑफ ए हमारा क्या था, हमने मान के चला था सेवन एक्स, तो सेवन इंटू हम यहाँ पे एक्स का वैल्यू रखेंगे फाइव, ये सेवन इंटू फाइव आपका क्या आ गया, थर्टी फाइव ईयर्स, ठीक है, ये हमारा ए का आंसर आ गया। दूसरा यहाँ पे हमारे पास बी का क्या हो जाएगा, तो फाइव एक्स यानी कि five into five that is ये हमारे पास ट्वेंटी फाइव ईयर्स आ गया, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये फाइनल आंसर यहाँ पे बन जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पे कहता है टू इयर्स अगो यानी कि दो साल पहले, अभी से दो साल पहले, father was three times as old as his son. ये जो पिता है उसका उम्र कितना था, थ्री टाइम्स, ठीक है, अपने पुत्र के उम्र का थ्री टाइम्स था, ये समझ गए। अब आगे कहता है एंड टू इयर्स हेंस, आज से दो साल बाद, है ना, twice his age will be equal to five times that of his son, यानी कि जो पिता है फादर उसका एज का ट्वाइस डबल जो होगा वो किसके इक्वल होगा, जो पुत्र होगा उसके एज का फाइव टाइम्स हो जाएगा। ये कह दिया। कहता है फाइंड देयर प्रेजेंट एजेस। तो चलिए इसको हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए पहले हम यहाँ पे नोट करेंगे, let present age of son is x years, ठीक है, and present age of father is y years, okay. अब यहाँ पे दो साल पहले की बात हो रही है तो टू इयर्स अगो हम लिखेंगे, टू इयर्स अगो। ये देखिए हमारा जो सन है और ये जो फादर है इसका एज में क्या होगा ना, टू माइनस करना पड़ेगा हमको, राइट। तो यहाँ पे y जो है ना, y में हम टू माइनस कर देते हैं तो क्या होगा, दो साल पहले पता चल जाएगा कि फादर का एज क्या है, और x में हम टू माइनस कर देते हैं तो ये पता चलेगा कि टू इयर्स पहले जो सन है उसका उम्र क्या है, ओके। अब यहाँ पे रिलेशन क्या दिया हुआ है, कहता है father was three times as old as his son. तो ये तो सन का उम्र हो गया दो साल पहले, अब इसका थ्री टाइम्स होगा, थ्री टाइम्स कौन होगा, तो फादर का एज, तो यहाँ पे इक्वल कर लेते हैं फादर के एज के साथ, ओके। तो इस तरह से ये हमारा इक्वेशन तैयार होता है। तो यहाँ पे हो गया y minus two equal to, ये हम मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री एक्स माइनस सिक्स, और यहाँ से हम टू को राइट साइड लेके जाते हैं तो y इज इक्वल टू ये हो जा रहा है three x minus six plus two, और यहाँ से फिर हमारे पास y का वैल्यू आ जाएगा, y का वैल्यू आ जाएगा थ्री एक्स, और यहाँ पे डिफरेंस ले लेते हैं तो माइनस फोर, तो y is equal to three x minus four हमारे पास आ गया। नेक्स्ट हमारे पास दूसरा जो है कहता है टू ईयर्स हेंस, तो आइए उसको बनाते हैं इक्वेशन। तो टू अल्सो लिखेंगे टू ईयर्स लेटर, तो यहाँ पे जो टू इयर्स लेटर होगा तो टू इयर्स यहाँ पे हमको टू ऐड करना पड़ेगा। तो ये हमारे पास y है, इसमें हम टू ऐड कर लेते हैं, यानी y क्या हो गया प्रेजेंट एज ऑफ फादर, इसमें टू ऐड करेंगे तो टू इयर्स लेटर क्या होगा वो पता चल जाएगा। और यहाँ से हमारे पास x है क्या, प्रेजेंट एज ऑफ सन, इसमें से 2 ऐड करते हैं तो 2 इयर्स के बाद क्या एज है वो पता चलेगा। और यहाँ पे क्या कहता है क्वेश्चन में, आ, twice his age will be equal to 5 times that of his son. तो ट्वाइस हिज एज, यहाँ पे जो पिताजी का एज हो रहा है उसका हम क्या करेंगे, ट्वाइस करेंगे, यानी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। ये किसके इक्वल होगा, 5 टाइम्स, 5 टाइम्स ऑफ हिज सन। तो 5 टाइम्स यानी 5 से मल्टीप्लाई कर दिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको आप सॉल्व कीजिए, आपको क्या मिलता है वैल्यू। तो यही हो जाएगा आपके पास टू वाई और यहाँ पे हो जाता है 4 और यहाँ से आपको मिल रहा है फाइव एक्स और ये हो गया फाइव टू जा टेन, राइट। आगे देखिए ये हमारे पास वाई, अ, टू वाई अभी रहने दीजिए और ये जो 4 है इसको आप राइट साइड लेके चलिए, तो यहाँ से आपको मिलेगा फाइव एक्स प्लस टेन और ये 4 गया राइट साइड तो माइनस में 4 हो जाएगा, ओके। और चलिए नेक्स्ट यहाँ पे, आ, टू वाई, आगे देखिए ये हमारा क्या होगा ना फाइव एक्स, यहाँ पे सिक्स फोर माइनस किए तो प्लस में 6, ओके। अब हम यहाँ पे 2 को राइट साइड लेके जाएंगे तो हमको यहाँ पे y मिल जाएगा, y इज इक्वल टू क्या हो गया five x plus six upon two, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमको y का वैल्यू मिल गया, यहाँ से भी हमको y का वैल्यू मिल गया, तो इसको हम इक्वेशन 1 मान सकते हैं और इसको हम इक्वेशन 2 मान सकते हैं, राइट। तो इक्वेशन 1 और 2 को हम इक्वेट कर लेते हैं, चूँकि यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड हमारा दोनों ही इक्वल है, ठीक है, तो राइट साइड भी हमारा इक्वल होगा। तो हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे now from equation 1 and 2 we have, ये देखिए लेफ्ट साइड इक्वल है, इसका मतलब राइट साइड भी इक्वल होगा। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे लिखेंगे three x, three x, minus four, ये टर्म इक्वल होगा इसके five x plus six upon two, ठीक है। यहाँ पे हम नीचे 1 से डिवाइड कर सकते हैं और इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो चलिए यहाँ से 2 से मल्टीप्लाई किए तो ये सिक्स एक्स माइनस एट और यहाँ 1 से मल्टीप्लाई किए तो कोई भी चेंज नहीं आया, ये हमारा एज इट इज़ रह गया। आगे देखिए ये हमारा सॉल्व होता है, तो यहाँ पे एक्स वाले टर्म को हम लोग एक तरफ रखेंगे, है ना, लेफ्ट साइड, और ये 6 और ये प्लस में 8 हो जाएगा राइट साइड जा करके। यहाँ से हम लोगों को x मिल जाता है six x minus five x that is x, और ये ऐड होकर के क्या मिल गया हमको 14। तो 14 ईयर्स हमको यहाँ पे क्या आ गया x, x मतलब परसेंटेज किसका, तो यहाँ पे सन का परसेंटेज मिल गया हमको 14 ईयर्स। अब यहाँ पे y निकालना है, तो देखिए y का वैल्यू हमारे पास यहाँ से आ जाएगा, ओके। चलिए इसको हम लोग पुट करते हैं। आ, हम लोग लिखेंगे so y is equal to, y is equal to हमारे पास क्या है थ्री एक्स माइनस फोर, और ये 3 और x के जगह हमारा 14, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दिए माइनस फोर, तो फोर्टीन थ्री जा कितना हो गया forty two minus four, forty two में, अ, फोर माइनस किए क्या आ गया 38, तो 38 ईयर्स हमारा क्या आ गया ना y, y means percentage of father, तो दोनों ही हमारा यहाँ पे आंसर आ चुका है, ओके।
तो लास्ट में हम लोग यहाँ पे नोट कर देंगे hence present age of son is equal to 14 years and present age of father is equal to 38 years, और ये हमारा हो जाता है फाइनल आंसर, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड को हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पे कहा गया है the sum of the digits of a 2 digit number is 8, है ना। 2 डिजिट्स का कोई नंबर है और उसके डिजिट्स का सम कितना दिया हुआ है 8। मान लीजिए कि 2 डिजिट्स के जो नंबर है वो हमारा हो सकता है एक्स वाई हो सकता है, आप इसको वाई एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो डिजिट्स का सम कितना दिया हुआ है, डिजिट्स का सम दिया हुआ है यहाँ पे आपको 8 दे दिया है। तो अगर हमारा यूनिट प्लेस पे एक्स होता है और टेंस प्लेस पे वाई होता है, ठीक है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा ना, x plus Y is equal to 8 हो जाएगा, क्योंकि डिजिट्स का सम यहाँ पे दे दिया है। आगे क्या कहा गया है, the number obtained by interchanging, uh, the digits exceeds the given number by 18। अगर हम यहाँ पे डिजिट्स के, uh, जो नंबर है उसके डिजिट्स को इंटरचेंज कर दें, यानी कि जो हमारा यूनिट प्लेस पर है उसको हम टेंस प्लेस पर रख दें और जो टेंस प्लेस पे है उसको यूनिट प्लेस पर रख दें, तब क्या होगा, जो हमारा नया नंबर बनेगा वो 18 ज़्यादा हो जाएगा, 18 एक्सीड कर जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ ना exceeds the given number by 18, यानी 18 से ज़्यादा हो जाएगा। ओके, अब कहता है फाइंड दी नंबर्स, तो हमको यहाँ पे नंबर्स निकालने हैं। तो ये देखिए, अगर मान के चलते हैं हम लोग यहाँ पे, आ, let digit at ones place is equal to x, तो यहाँ पे अगर एक्स हम मान लेते हैं यूनिट प्लेस का डिजिट, तो जो हमारा टेंस प्लेस का डिजिट होगा वाई, वो वाई कैसे निकलेगा, तो ये देखिए 8 माइनस एक्स, एक्स को हम राइट साइड लेके जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाता है y is equal to 8 minus x. तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, अ, digit at tens place is equal to क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, 8 माइनस एक्स, चूँकि यहाँ पे आप क्या लिखेगा, सिंस सम कितना है, है ना, since sum of digits, sum of digits कितना है यहाँ पे 8 है। ओके, इसीलिए ये हमारा क्या होगा, टेंस प्लेस का डिजिट क्या होगा, 8 माइनस एक्स हो जाएगा, राइट। ये देख लिए कैसे हुआ। अब यहाँ पे रिक्वायर्ड नंबर हमारा कैसे बनेगा वो देखिए। तो यहाँ पे हम रिक्वायर्ड नंबर कैसे लिखते हैं, तो जो टेंस प्लेस का डिजिट है ना उसको हम लोग 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और जो वंस प्लेस का डिजिट है उसको हम लोग 1 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे टेंस प्लेस का डिजिट क्या है आपका, ये देखिए, अगर y होता तो आप इसको ऐसे लिखते टेन वाई, और x होता अगर यूनिट प्लेस पे तो आप इसको लिखते प्लस में x, okay, ten y plus x. लेकिन यहाँ पे आपके पास टेंस प्लेस पे क्या है ना, एट माइनस एक्स है, तो आप यहाँ पे ten multiplied by eight minus x रखने वाले हैं और यहाँ पे प्लस में आपके पास वंस प्लेस का डिजिट एक्स है, तो ये तो ये आपका क्या हो गया ना, ये आपका हो गया रिक्वायर्ड नंबर, ठीक है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट जो स्टेप है उसको लेके चलना पड़ेगा। कहता है the number obtained by interchanging the digits exceeds the given number by 18। तो आइए यहाँ पे इंटरचेंज करते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ओके। तो ये हमारे पास जो नंबर है अभी हम चेंज करते हैं, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ये है टेंस प्लेस का डिजिट, इसमें हम क्या करेंगे ना, एक्स के एक्स यहाँ पे रख देंगे, एक्स रख दिए और प्लस ये हमारा जो है एट माइनस एक्स, ये हमारा चला जाएगा यूनिट प्लेस पे, यानी कि एट माइनस एक्स, ओके। तो इस तरह से हमने क्या किया, यहाँ पे डिजिट को चेंज कर लिया, है ना, डिजिट को चेंज कर लिया। अब ये क्या होता है, कहता है exceeds the given number by 18। तो गिवन नंबर हमारा क्या है, गिवन नंबर हमारा ये था, ये हमारा है ten multiplied by eight minus x plus x, ये हमारा है गिवन नंबर, ठीक है। तो इससे ये बड़ा हो जाता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, गिवन नंबर में 18 ऐड कर देना पड़ेगा, तब जाकर के ये आपका जो नया नंबर है इसके इक्वल हो जाएगा, इसके इक्वल हो गया। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पे x का वैल्यू मिल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे आपको हो जाता है टेन एक्स और यहाँ पे आप लिखेंगे एट माइनस एक्स, जो कि प्लस है तो ब्रैकेट को आप हटा सकते हैं, कोई चेंज नहीं आएगा। यहाँ से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाता है एटी और ये टेन से एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन एक्स और फिर ये प्लस में आपका एक्स रहेगा और यहाँ पे आपका एटीन रह जाता है। नेक्स्ट आप देखिए एक्स वाले टर्म को ऐड कीजिए, नाइन माइनस एक्स करेंगे तो टेन माइनस एक्स करेंगे तो यहाँ पे नाइन एक्स बचेगा और प्लस में एट, यहाँ से आपके पास एट्टी है और एटीन आप ऐड कर लिए तो नाइन्टी एट और ये आपके पास हो गया नाइन एक्स। एक्स वाले टर्म को एक तरफ लीजिए आने लेफ्ट साइड, तो यहाँ पे क्या हो जाता है नाइन एक्स प्लस में फिर से ये नाइन एक्स, चूँकि ये माइनस में लेफ्ट आएगा तो प्लस हो जाएगा, और ये आपके पास क्या है नाइन्टी एट और ये राइट साइड जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। ओके, अब आप देखिए यहाँ पे आपको क्या मिल गया, ये आपको मिल गया एटीन एक्स, यहाँ से आपका माइनस करके नाइन्टी, तो यहाँ से आपको एक्स मिल जाता है। तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ गया नाइनटीन अपॉन एटीन। अगर आप इसको डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे आपको मिल रहा है फाइव, ये देख सकते हैं आपको क्या मिल रहा है फाइव, चूँकि एटीन फाइव जा नाइन्टी होता है। ओके, एक्स आपको मिल गया, तो आपके पास जो नंबर है रिक्वायर्ड नंबर ये आपको मिल जाएगा, केवल एक्स का वैल्यू यहाँ पे आप पुट कर लीजिए। चलिए हम वैल्यू पुट करते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे so given number is equal to हमारे पास क्या था Ten multiplied by eight minus x plus x, और एक्स का वैल्यू क्या आ गया हमारे पास, तो एक्स का वैल्यू आ गया है फाइव, तो हम यहाँ पे फाइव पुट कर लेते हैं, तो एट माइनस फाइव और ये प्लस में हमारा फाइव, यहाँ से टेन और यहाँ पे हमारे पास माइनस होके थ्री और ये प्लस में हमारे पास फाइव, तो टेन थ्री जा thirty plus five that is thirty five, तो एक तो आंसर आ गया। अब यहाँ पे न्यू नंबर जो हमारा बनेगा वो भी निकालना है, ठीक है। तो न्यू नंबर फॉर्म्ड है ना, न्यू नंबर फॉर्म्ड, तो न्यू नंबर फॉर्म्ड यहाँ पे हम क्या करेंगे, डिजिट को चेंज कर देंगे सिंपल सा, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, फिफ्टी थ्री हो जाएगा। ओके, ये हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा। ओके, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग सॉल्व करेंगे और ये कहता है the ones digit of a two digit number is twice the tens digit. Okay, जो वंस प्लेस पे डिजिट है वो ट्वाइस है यानी डबल है, किसका, टेंस प्लेस पे जो डिजिट है उसका। When the number formed by reversing the digits is added to the original number the sum is ninety nine, find the original number. तो बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आइए हम यहाँ पे नोट करेंगे। तो यहाँ पे मान के चलते हैं टेंस डिजिट हमारे पास क्या है, यहाँ पे कहा गया ना ones digit of a number, two digit number is twice the tens digit. तो टेंस डिजिट को हम एक्स मान लेते हैं, तो वंस प्लेस पे जो डिजिट है वो क्या हो जाएगा हमारे पास, टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि ट्वाइस है यहाँ पे, है ना। वंस डिजिट जो है वो ट्वाइस है किसका, टेंस प्लेस के डिजिट का। तो टेंस प्लेस के डिजिट को हमने एक्स लिया, तो वंस प्लेस का डिजिट हमारा क्या हो गया, टू एक्स हो गया। तो यहाँ पे हमारा नंबर क्या हो जाएगा, नंबर देखिए हमारा जो टेंस डिजिट होता है ना उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ten multiplied by tens place का डिजिट एक्स है, प्लस वंस प्लेस पे डिजिट क्या है, टू एक्स, तो इसको हम लोग वन से मल्टीप्लाई करते हैं और ऐड करते हैं, तो वन से मल्टीप्लाई करने पर कोई चेंज नहीं, तो ये हमारा हो गया नंबर। ओके, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कहता है when the number formed by reversing the digits is added to the original number. ये हमारा ओरिजिनल नंबर है, ओके, इसके डिजिट को रिवर्स करेंगे और ऐड कर देंगे तो हमारा सम कितना आ जाएगा, नाइन्टी नाइन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। तो पहले तो हम ओरिजिनल नंबर को यहाँ लिख लेते हैं, ये हमारा हो जाता है ten into x that is ten x, और ये प्लस में हमारा हो गया टू एक्स, ठीक है। इसमें हम ऐड करेंगे, ये हमारा ओरिजिनल नंबर है, इसमें हम ऐड करेंगे जो नंबर फॉर्म होगा, इसके लिए डिजिट को रिवर्स करना पड़ेगा। तो ये हमारे पास टेन और ये टू एक्स जो है अब आ जाएगा एक्स के जगह पे, यहाँ पे आ जाएगा। ओके, इधर हमारे पास क्या होगा, नाइन्टी नाइन। चलिए आगे बढ़िए, यहाँ से सभी को ऐड कीजिए तो ten x, two x, twelve x और ये twenty x that is थर्टी टू एक्स और ये हमारे पास एक्स, टोटल कितना हो गया थर्टी थ्री एक्स हो गया और इधर नाइन्टी नाइन। देयरफॉर एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा ninety nine upon thirty three, तो ये कैंसिल होकर के हमको मिल जाएगा थ्री। तो यहाँ पे ओरिजिनल नंबर हमारे पास ये है, हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, हमारे पास आ जाएगा आंसर। तो ये हमारा ओरिजिनल नंबर है ten x plus two x और एक्स के जगह हम थ्री पुट करने वाले हैं, तो ten multiplied by three plus two multiplied by three. Okay, ये हमारे पास हो जाता है यहाँ पे थर्टी प्लस सिक्स और ये हो गया थर्टी सिक्स हम लोगों का आंसर। क्लियर, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग सॉल्व करेंगे। कहता है the sum of the digits of a two digit number is eleven. यहाँ पे फिर से टू डिजिट का नंबर है और उसके डिजिट्स का सम कितना इलेवन है। कहा गया है the number obtained by interchanging the digits, digits को इंटरचेंज कर देना है और उससे जो नंबर मिलेगा exceeds the original number by twenty seven, find the number. तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड के जैसा ही है। ओके, आइए हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं let digit at ones place is equal to x. ठीक है, एक्स प्लेस वंस प्लेस पे जो डिजिट है उसको एक्स मान लिए। अब यहाँ पे टू डिजिट के नंबर है तो एक्स हो गया वंस प्लेस का डिजिट, तो टेंस प्लेस का डिजिट हमारा ऑब्वियस है कि हम यहाँ पे वाई मान सकते हैं या फिर कुछ और भी मान सकते हैं आप। अब यहाँ पे डिजिट का सम कितना है, एक्स प्लस वाई इलेवन है, तो ये हमारे पास वाई इज इक्वल टू क्या होगा, इलेवन माइनस एक्स हो जाएगा। तो digit at ones tens place क्या हो जाता है, इलेवन माइनस एक्स हो जाता है। ओके, ये समझ गए क्यों, चूँकि सम हमारे पास दिया हुआ था। तो नंबर हमारे पास क्या बनेगा, जो टेंस प्लेस पे डिजिट होता है उसको टेन से मल्टीप्लाई करते हैं और वंस प्लेस के डिजिट को ऐड कर देते हैं। ओके, अगर y हमारा टेंस प्लेस का डिजिट है तो टेन वाई प्लस एक्स हमारा नंबर बन जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, ten multiplied by tens place का डिजिट हमारे पास है इलेवन माइनस एक्स और इसमें हम ऐड करेंगे वंस प्लेस का डिजिट जो कि है एक्स, राइट। अब आ जाते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, the number obtained by interchanging the number. तो यहाँ पे नंबर मिलेगा जो नंबर को चेंज करना है, प्लेस चेंज करना है, तो ये हमारे पास होता है टेन और अभी ना इलेवन माइनस एक्स के जगह हम एक्स रखेंगे, प्लेस चेंज करेंगे और ये हमारा है इलेवन माइनस एक्स आ जाएगा वंस प्लेस पे। ओके, तो ये जो नंबर है ये क्या कहता है, exceeds the original number by twenty seven. तो ये नंबर ओरिजिनल नंबर से ट्वेंटी सेवन बढ़ जाता है। तो ओरिजिनल नंबर को हम यहाँ पे राइट साइड नोट करते हैं, ये हमारे पास है ten multiplied by eleven minus x plus x. तो ये नंबर छोटा है, ये नंबर ज़्यादा है, क्योंकि ये न्यू नंबर फॉर्म हुआ है, ये एक्सीड्स हो गया, बढ़ गया कितना से, ट्वेंटी सेवन से। तो इस कंडीशन में हम ट्वेंटी सेवन यहाँ पे ऐड कर लेंगे जो हमारा ओरिजिनल नंबर था, ताकि ये जो नया नंबर बना है इसके ये क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। ओके, चलिए नेक्स्ट हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे टेन एक्स और ये हो गया इलेवन माइनस एक्स, और इधर देखिए मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ पे वन हंड्रेड एंड टेन और ये हमारे पास हो गया टेन एक्स, ठीक है, और ये प्लस में एक्स और ये है प्लस में ट्वेंटी सेवन। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या होता है आपका, ये टेन एक्स और इसमें एक्स माइनस हो जाएगा तो that is nine x plus eleven. यहाँ पे आपके पास हो गया ये माइनस में नाइन एक्स आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, चूँकि प्लस माइनस है, ट्वेंटी सेवन और इसमें टेन ऐड कर दिए तो वन हंड्रेड एंड थर्टी सेवन हो जाता है। ओके, एक्स वाले टर्म को एक तरफ ले लीजिए तो यहाँ पे nine x plus nine x और इधर वन हंड्रेड एंड थर्टी सेवन ये उधर जगह गया तो माइनस में इलेवन, ये हमारे पास क्या हो गया नाइन और नाइन एटीन एक्स, और यहाँ पे सब्ट्रैक्ट का हो जाएगा तो सब्ट्रैक्ट होने पर one hundred and twenty six. Okay, तो x का वैल्यू आ जाएगा तो x is equal to one hundred twenty six upon eighteen, eighteen से डिवाइड कीजिए तो ये हमारा डिवाइड होके सेवन टाइम्स में जाएगा, है ना, सेवन, तो x का वैल्यू हमको यहाँ पे क्या मिलता है सेवन। तो चलिए हमारे पास जो नंबर है ओरिजिनल ये हमारा आ जाएगा, वैल्यू हम पुट करते हैं यहाँ पर। तो ओरिजिनल नंबर हमारे पास क्या है ना, ये है ten multiplied by eleven minus x plus x, तो टेन और इलेवन माइनस एक्स का वैल्यू सेवन और यहाँ पे सेवन प्लस में भी रहेगा, तो ये हो गया टेन मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पे फोर और ये प्लस में सेवन, तो टेन फोर जब forty plus seven that is forty seven हम लोगों का क्या आ गया फाइनल आंसर। ओके।